अस्सलाम वालेकुम this is Waleed bin Fareed with another video lecture lecture number two chapter number seven kingdom Protista first year. आज हमारा टॉपिक है Groups of Protists और ये तीन मेजर ग्रुप्स में हमें ये प्रोटिस्ट मिलते हैं। एक protozoans, animal like, algae, plant like और they also having fungi like structure जो मैंने आपको पीछे भी लेक्चर में बताया था, हम इनको आगे डिटेल में भी पढ़ेंगे। सबसे पहले हम protozoans के बारे में पढ़ते हैं। They are unicellular और ये तमाम protozoans के ये जो जनरल करेक्टर ये सेम होते हैं, तमाम protozoans यूनिसेलुलर होते हैं और ये अपना खाना एंडो साइटोसिस के थ्रू लेते हैं। एग्जांपल बात करते हैं जी एग्जांपल की तो Amoeba आ जाता है और Amoeba जो है फ्रेश वाटर के अंदर marine as well as terrestrial और ये पैरासाइट के फॉर्म में भी हमें मिलता है। फॉर्म्स की बात करें तो they are unicellular और but they does not have definite shape, इनकी ख़ास किस्म की शक्ल नहीं होती। और उसके बाद हम इनकी लोकोमोशन की बात करें तो इनके पास किसी किस्म का कोई फ्लेजेला नहीं होता, तो ये मूवमेंट करवाते हैं by cytoplasmic projection, mean that कि ये एक इनका जो है Amoeba है, इसका साइटोप्लाज्म बाहर की तरफ निकला होता है, that cytoplasmic projection is known as pseudopodia, उनको हम स्यूडोपोडिया कहते हैं। और ये जो स्यूडोपोडिया की वजह से ये अपनी शेप भी लगातार क्या करते रहते हैं, चेंज करते रहते हैं। इसकी एग्जांपल देखें तो एंटोमेबा हिस्टोलाइटिका है, that is intestinal parasite, और ये इंटेस्टाइनल पैरासाइट क्या काज करता है, डाइसेंट्री भी काज करता है। आगे हमारे पास दूसरा टॉपिक है जी gaint Amoeba, और gaint Amoeba का जो साइंटिफिक नेम है वो है Pelomyxa palustris, that is most primitive eukaryotes, और ये यूक्रियाट है but they does not having a membrane bounded organelles, जैसे कि एंडोप्लाज्मिक की बात करें और उसके बाद दूसरी जितनी भी इसके पास गोल्जी बॉडीज़ ये नहीं होती, लेकिन but they only have nuclei that is membrane bounded structure present in it, और ये एक नहीं होते, बहुत सारे होते हैं, मल्टीपल न्यूक्लियाई स्ट्रक्चर्स होती हैं इसके अंदर। सोर्स ऑफ एनर्जी, इनके अंदर कुछ मेथेनोजेनिक बैक्टीरियाज होते हैं जो इसके अंदर पाए जाते हैं और जो उनको क्या प्रोवाइड कर रहे होते हैं, एनर्जी प्रोवाइड कर रहे होते हैं। हैबिटेट की बात करें तो ये मड में भी पाए जाते हैं at the bottom of fresh water ponds. और इसकी इंपॉर्टेंस की बात करें तो इसकी इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस देखें तो ये degradation of organic matter mean के ये ऑर्गेनिक मैटर को क्या करता है, तोड़ फोड़ करवा रहा होता है। उसके बाद अगला टॉपिक है हमारा Zooflagellates. Zooflagellates ज़्यादातर यूनिसेलुलर होते हैं और बहुत चंद ही जो हैं ये क्या हैं, कॉलोनीज़ के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। ये स्फेरिकल गोल भी होते हैं, इलोंगेटेड चिप, चिपटे भी होते हैं और इनके सेंटर में जो है एक न्यूक्लियस पाया जाता है। इनकी लोकोमोशन देखें तो इनके पास फ्लेजेला होते हैं, एक भी होता है, बहुत सारे भी होते हैं, और that flagella are whip like, जिस तरह आपने कभी गधा गाड़ी देखी उसके पीछे जो बंदा बैठा होता है और वो चमड़े की जो उसने रस्सियाँ पकड़ी होती हैं वो विप, उनको विप कहा जाता है। इसी तरह इनके पास भी फ्लेजेला होते हैं, that is present anterior side, आगे वाली साइड पे पाए जाते हैं।
और इन फ्लेजेला की that flagella is flexible lashing movement की वजह से वो क्या करते हैं, आगे मूव करवा रहे होते हैं। मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करें तो ये डेड डेड ऑर्गेनिजम्स को भी इंजेक्शन करवाते हैं, लिविंग मटेरियल की भी इंजेक्शन करवाते हैं और डेड मटेरियल की डिकम्पोजिशन करवा के वहाँ से ये न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करवाते हैं। Zooflagellates डिफरेंट तरीके से रह रहे होते हैं एनवायरनमेंट के अंदर। ये सिम्बियोसिस के थ्रू भी रह रहे होते हैं, ये पैरासाइट के फॉर्म में भी रह रहे होते हैं और ये फ्री लिविंग भी होते हैं। तो हम इनकी देखते हैं, जैसे हम एग्जांपल बात करें ट्राई ट्राइको ट्राइकोनेम्फस की बात करें, that is symbio symbiosis relationship mean के ये कि सिम्बियोसिस की फॉर्म में रहता है, that live in the gut of termite, जो टर्माइट जो दीमक है इसकी गट में रहता है और इसके पास बहुत सारे फ्लेजेला होते हैं। इस तरह दूसरी एग्जांपल हम बात करें तो ट्राइपेनोसोमा दैट इज़ पैरासाइट, ये पैरासाइट की फॉर्म में रहता है और ये कौन सा पैरासाइट है, ह्यूमन पैरासाइट है। That Trypanosoma cause African sleeping sickness, ये एक बीमारी है स्लीपिंग सिकनेस, ये काज करता है। और ये होती किसकी वजह से है, ये कैसे फैलती है, ट्रांसमिटेड बाय सेट्सी फ्लाई, ये एक फ्लाई है जिसके अंदर क्या होता है, ट्राइपेनोसोमा होता है, उसके थ्रू ये फैलती है। और तीसरी एग्जांपल है कोनोफ्लेजिलेट्स। कोनो कहा जाता है कॉलर्स को, और फ्लेजिलेट्स मीन के इनके पास फ्लेजेला होता है और फ्लेजेला का क्या होता है, कॉलर होता है। दैट इज़ फ्री लिविंग और ये सिसाइल होते हैं। सिसाइल मीन के वो किसी स्पेसिफिक जगह पे रहते हैं, दे कैन नॉट मूव, किसी पॉइंट पे अटैच होते हैं, किसी चीज़ के साथ अटैच होते हैं। और ये ज़्यादातर मैरीन होते हैं और ये फ्रेश वाटर में भी पाए जाते हैं, कॉलोनी की फॉर्म में भी मिलते हैं। इनके पास फ्लेजेला होते हैं और फ्लेजेला विद डेलिकेट कॉलर, इनके पास कॉलर्स होते हैं। ये आप देखें ये ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म है जो मैंने यहाँ पे डायग्राम ड्रा की है, ये एक दो तीन चार पाँच है और ये आपको नज़र आ रहे हैं, ये कॉलर हैं इनके, ये कॉलर हैं। मैंने कहा था कॉलर के साथ इनके फ्लेजेला अटैच हैं, ये सात फ्लेजेला हैं। तो मैंने यहाँ से उठा के एक ऑर्गेनिज्म अकेला यहाँ ड्रा किया है। ये देखें ये कॉलर है और ये इसके पास क्या चीज़ है, ये इसके पास फ्लेजेला आ जाते हैं। और ये क्या है, इनके पास स्टॉक होती है, स्टॉक डंडी को कहा जाता है, जो क्या करती है, अटैचमेंट में मदद करवाती है किसी भी रॉक्स के साथ, किसी भी जगह पे अटैच होंगे तो ये, इसीलिए इनको सिसाइल भी कहा जाता है। और इनकी जो स्ट्रक्चर्स है, that structure is resemble with sponges, और हम आगे स्पॉन्जेस के बारे में पढ़ेंगे वो क्या है, तो इनकी स्ट्रक्चर स्पॉन्जेस से मिलती जुलती है। उसके बाद है जी अगला टॉपिक हमारे पास सिलिएट्स का। और सिलिएट्स की बात करें तो ciliates these are the unicellular organisms, और इनकी आउटर मोस्ट एक कवरिंग होती है, that outer most covering is known as pellicle, ठीक है, ये फ्लेक्सिबल आउटर कवरिंग होती है। और जो क्या देती है एक इनको चेंजेबल शेप, जो इनकी शेप जो है चेंज होती रहती है, डेफिनाइट होती है, ठीक है। आ, इनकी के लोकोमोशन की बात करें, जैसे इनकी एग्जांपल में देखें तो paramecium move by the help of cilia, ये सिलिया के थ्रू मूव करते हैं। और सिलिया क्या है, ये आ, इनके ऊपर छोटे छोटे धागों की तरह thread like structure that may be present in the hundred and thousands की फॉर्म में ये पाए जाते हैं। इनकी बीटिंग की वजह से, इन सिलिया की जो बीटिंग है उनकी वजह से जो ऑर्गेनिज्म है वो पैरामीशियम की बात करें आगे या पीछे या वो टर्न ले रहा होता है, और ये कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट होती है। मीन that ये नहीं है कि ये, ये जो फ्लेजेला है, सॉरी ये जो सिलिया है ये दो तीन मूव कर रहे हैं और दूसरे नहीं कर रहे, या ये आगे मूव करवाना चाह रहे हैं तो वो पीछे मूव करवाना चाह रहे हैं, नहीं, ये जब भी आगे मूव करेंगे ये तमाम सिलिया इकट्ठे मिल के क्या करवाएंगे, उसको आगे मूव, आगे मूव करवाएंगे। अगर पीछे करना चाह रहे हैं तो इसी तरह, या टर्न अराउंड ले रहे चाह रहे हैं तो। और इनमें कुछ जो हैं वो सिसाइल होते हैं। सिसाइल मीन अटैच्ड किसी स्पेसिफिक पॉइंट पे पाए जाते हैं, और ये अटैच किसके साथ होते हैं, रॉक्स के साथ। न्यूट्रिशंस कैसे लेते हैं, आ, ये न्यूट्रिशन कैसे लेते हैं कि जो ज़्यादातर जो सिलिएट्स हैं बीट देर सिलिया, ये सिलिया को बीट करते हैं और पानी के अंदर एक करंट टाइप जो है मूवमेंट प्रोड्यूस होती है। जैसे फॉर एग्जांपल ये एक दरिया है और दरिया के अंदर की बॉल आप खेलते हैं क्रिकेट, तो बॉल जो है किनारे में चली गई है, पानी के अंदर चली गई है, तो आप पानी यहाँ से बाहर फेंक रहे होते हैं अपनी तरफ, तो आस्ता आस्ता देखते हैं कि वो बॉल आपकी तरफ आ रही होती है, ठीक है। सिमिलरली ये भी यही काम करते हैं, तो फूड उनकी तरफ मूव करती है और फिर ये उनको क्या करते हैं, इंजेस्ट करके ले लेते हैं। और ज़्यादातर जो है ये फूड इन the bacteria या टिनी प्रोटिस्ट वगैरह को खाते हैं। आस्मो रेगुलेशन भी करवाते हैं। ये आस्मो रेगुलेशन क्या होता है, maintenance of water and salt. तो आपको पता है कि ये पानी में अंदर भी पाए जाते हैं, तो पानी जो है फ्रेश वाटर सिलिएट्स की बात करें तो पानी जो है रेगुलरली इनके अंदर मूव करता रहता है। और ये इनको आस्मो रेगुलेशन करने के लिए स्पेशल स्ट्रक्चर होती है, that special structure is known as contractile vacuole. और पानी अगर ज़्यादा हो गया इनके अंदर, पानी कॉन्स्टेंटली मूव करवा रहा होता है, तो ये कंट्रैक्टाइल वैक्यूल अपने अंदर पानी को स्टोर करता है और जब जब एक पुलिंग फोर्स के थ्रू पानी अपने अपने अंदर से बाहर निकाल रहा होता है। न्यूक्लियाई की बात करें, उसके बाद दो तरह के न्यूक्लियाई होते हैं, एक होता है मैक्रो न्यूक्लियस और दूसरा है माइक्रो न्यूक्लियस। मैक्रो बड़े को कहा जाता है और that macro nucleus is polyploid nucleus होता है। पोलीप्लाइड मैंने आपको पीछे भी पढ़ाया था, पोली का मतलब होता है मेनी प्लाइड। पोलीप्लाइड मीन के इनके पास जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं और ये पोलीप्लाइड न्यूक्लियस क्या करता है, growth as well as metabolism के अंदर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करवा रहा होता है। और मा, माइक्रो न्यूक्लियस की बात करें तो ये क्या है, डिप्लाइड न्यूक्लियस होता है। डिप्लाइड मीन के इसके पास टू सेट्स जो हैं क्रोमोसोम्स के होते हैं, that play an important role in reproduction. ये कंजुगेशन के थ्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करवाते हैं। कंजुगेशन क्या है, पीछे भी मैंने बताया था कि डिफरेंट जो हैं ये आपस में मिलते हैं और ये एक्सचेंज their genetic material, अपना जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज करवाते हैं। एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल इनमें आ जाती है पैरामीशियम आ जाती है और वर्टिसिला है और स्टेंटर भी हैं। The stentor are the sessile, बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है, मोस्टली एग्जामिनर पूछता है, ये सिसाइल प्रोटिस्ट होते हैं। उसके बाद आज का हमारा लास्ट टॉपिक है जी आ, जो है Foraminifearns हैं। These are the unicellular marine होते हैं और इनकी बॉडी के बाहर एक शेल होता है, एक कवरिंग होती है, that shell is known as test. ये आपको एक ऑर्गेनिज्म मैंने ड्रा किया था, आ, ये देखें आप, तो ये ये बाहर इसके शेल हैं, ये शेल, ये आपको शेल नज़र आ रहा है। और ये ये जो शेल है that shell is made up of calcium, ये कैल्शियम आयन से मिलकर बना होता है, इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव में पूछता है, ठीक है। और इस शेल के अंदर क्या होते हैं, इस शेल के अंदर छोटे छोटे पोर्स होते हैं और उन पोर्स के थ्रू साइटोप्लाज्मिक प्रोजेक्शन होती है। जो इसका साइटोप्लाज्म है, ये जो साइटोप्लाज्म है इसकी प्रोजेक्शन होती है और इन पोर्स के थ्रू बाहर की तरफ ये ये क्या मूव करते हैं, ये देखें, ये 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 बन जाते हैं, जिन्हें हम सीडोपोडिया का नाम भी दे सकते हैं। और ये साइटोप्लाज्मिक प्रोजेक्शंस क्या है कि ये यहाँ पे आपको एक net like sticky net like structure बना देती है और ये बहुत सारे होते हैं, इस तरह बहुत सारे होते हैं, मैंने तो आपको समझाने के लिए दो तीन ड्रा किए थे, बहुत सारे होते हैं और जाली की तरह ये स्ट्रक्चर बन जाती है, जो क्या करते हैं, जो प्रे को बड़ी आसानी के साथ क्या कर लेते हैं या पकड़ लेते हैं। और इनकी लोकोमोशन, ये सूडोपोडिया जो हैं play important role in their locomotion. उसके बाद इनकी इंपॉर्टेंस देखें, इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस देते हैं, तो ये अब ये डेथ होती है इनकी, आ, तो ये क्या करते हैं, बैठ जाते हैं बॉटम में, सिंक को जो डूब जाते हैं बॉटम में, और पहले जाके क्या बनाते हैं, मड बनाते हैं, मट्टी टाइप की स्ट्रक्चर बनाते हैं, फिर उस मट्टी से ये क्या बन जाती है, चाक वगैरह बन जाती है। अगर बहुत ही पुराने आ, ये Foraminifearns हैं और ये क्या है कि डिपॉजिट होते जाते हैं, result into the formation of limestone, जिसे हम चूना कहते हैं, ठीक है, वो बनाते हैं। और एग्जांपल की बात करें, आ, जो फॉर्म्स हैं, ये बेस्ट एग्जांपल है Foraminifearns की। होप सो आपको समझ आई है। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, कमेंट भी करें, अगर कोई क्वेश्चन है तो वो आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Thank you so much.